चलिए आज हम बनाएंगे अर्भी की एकदम सूखी वाली चटपटी सी मज़ेदार सी रेसिपी जिसे खाने के बाद आप पलेट के साथ साथ ना कड़ाई भी चाड़ जाएंगे या फिर यू कहना भी गलत नहीं होगा कि एक रोटी की बज़या चार चार रोटी खा हेलो एब्रीवन विल्कम बैक टू माई चैनल जैक आपने घर के में मैं जोती आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूं सबसे पहले मैंने आप पर ले हैं 500 ग्राम अर्भी जिसको बढ़िया से मैंने आप चील करके तीन से चार बर बढ़िया से धोलिया है जिससे कि हमारी ठीक पानी जिससे कि हमारा यहां बढ़िया जाएंगी दो विसल आने पर इसको बढ़िया से बंद करना है और एक विसल में आप चैक कर सकते हैं एक मसाला तेयार करेंगे हम लोग यहां पर पैन में मैंने एक चोड़ा चम्मा साबु दरला धनिया लिया है और आदा आपके पास राई ना हो तो आप सरसोका भी यूज कर सकते हैं थोड़ी सी कलोंजी का यूज किया है मैंने थोड़ी सी मैंने डाली अजवाइन जो कि पेट के लिए क्या फ्लेवर मही बहुत ही बड़ी है लगती है तीन से चार सुखी वाली लाल मिश देंगे और थोड़ी कि मैंने इसमें डाला है मेथी दाना क्योंकि अर्भी में मेथी तो बहुत ही ज़रूरी होती है सभी चीजों को हम यह पर सौटे करते हुए या फिर फ्राई करते हुए एकदम लो फ्लेम पर अपने मसालों को यहां पर हलका सा भून लेंगे जैसे हलका सा भून लेंगे ना क्यां पर अर्वी हमारी बढ़िया से कुख की है मैं वह अब क बहुत ही व्यादर भी ने याथ है इस तरीकी का आपको मसाला रखना है इसको बहुत निकाल लेती हूं 5 कटौरी एक अर्वी बनाएंगे न बहुत जड़ा टेस्ट यम्ई वनने याथ कादाई में कंप भी शियुका के समातु है तो के लिए 16 को ने उख सकते हम धैने के से अर्व्यान जड़ी निन अगड़ा में बनाने पर अब हम पहले प्रियम करेंगे इतना उख मैं इस थोड़ी सिफ ग्राउन उठीं इनको मैं प्लेट में निकाल लेती हूं और फिर से मैं कढ़ाई में डालूंगी एक से डेड़ चमश तेल को बढ़िया से गरम धुआ आने तक गरम करेंगे और फिर गैस की फ्लेम को कम करते वे आदा छोटा चमश जीरा और थोड़ इसी हिंग डाल करके बढ़िया से तड़ एक बारिक करते में यह पर प्यास लिया है तो हलका से सोटे करेंगे अखला जैसे प्यास जो हमारा ब्राउन करने का आना शुरू हो जाएगा नवस अतना ही कलर हमको यहां पर अपनी प्यास का चेंज करना है आप यहां अपनी अपनी फ्लेम को मीडियम तो हाई रख सकते ह प्रन हो जुका है हखासा चेंज करने तुम कश्मीरी लाल्मिट्र नूर्मीटर नौप साथ लूढ सोरी भी इंद्ल मिक्स कांड उन्क मीत्वरन और को बंना नाैंक थैसे कि अगर लग पृण मिक्स करना हुए प्छय मिक्स क्या बड़े ऐसे उठाई और चारो तरफ इसमें डाल दीजिए एक आचा मज बचाना चाहते हैं तो बचा सकते हैं मसाले के साथ अर्भी कैसे लिट पिट गई है अभी मसाले हलके से और थोड़े से भून जाएं और थोड़े से लिट पिट जाएं उसके लिए हम क्या करेंगे न थोड़ा सा इसमें हम लगाएंगे अपना पानी ज्यादा नहीं सिर्फ आधा कप इसमें पानी डालेंगे ताकि जो भी मसाले रगह रहा है वह फूल जाए और बड़ी असे हमारी अर्भी पे लिट पिट जाएं और थोड़े से पक भी जाएं हमारे मसाले डालते ही पानी क इसलिए कहाता मैंने कि फ्लेम को आप यहां पर जाये तो और मीडियम भी रख सकते हैं अर्भी हमारी पकी है तो यहां पर ज्यादा टाइम नहीं लगेगा सबी चीजों को मिक्स करते वे लास्ट में एक मुठी हम यहां पर हरा धनिय डाल देते हैं और मसाले के साथ इसको ढख करके हम पका लेंगे एक दम धीमियास पर ताकि जो फ्लेवर मसाले अगरत जो भी अर्वी के अंदर तक चले जाए यह ज़रू कीजेगा एक दो सेकिंड के लिए आपको ढख करके ज़रू रखनी अपनी अर्वी और यह देखिए लास्ट में क्या रंगत आई है हमारी अर्वी की जो खुशबू आये ने धकन उठाते मैं आपको बताने सकते हैं चली सर्फ कर लेते हैं और इसको आप रोटी चपाती परांठे जिसी जिस भी चीछ के साथ सर्फ करना चाहते हैं करिए लेकिन एक बार इसो ट्राइज जरूर कीजेगा आई होप आपको प खान रखें खुश रहें टेक केर और बाबाए गाइस थैंक यू फर वचिंग